जैहिंद बंदेवात्रम नवसकार सातियों आप सभी का अपती अपतार एस्टी 705 वर में स्वागत है और दोस्तों आज का टॉपिक हमारा रहेगा उस्तों केंद सास्यत प्रदेश ठीक उसे सम्मद्दित दोस्तों आठ हमारे केंद सास्यत प्रदेश हैं इनके बारे में पहले हम बात करते हैं यहां पर केंद सासित प्रदेश कुछ दोस्तों महत्तों जानकारियां उनके बारे में जान लेंगे तो यहां पर उस्तों क्या है चंडी गड़ के वारे में अगर हम बात करते हैं संग छेत्र भारत के संगी प्रसासनिक धांचे की एक उपर राश्ति प्रसासनिक इकाई है जो चंडी गड़ है यह दोस्तों क्या है शंगी प्रसासनिक धाचे की एक उपराश्ती प्रसासनिक इकाई है ठीक है उस्तों क्या चंडी गड़ बात करते हैं दादार और नागर हवेडी दमन और दीब यहां पे अगर बात करते हैं यह दोस्तों क्या ह इतनी बात किलियर है आप इसी के साथ आगे बढ़ेंगे अब बात करेंगे अब दोस्तों यह पर पंडुचेरी पंडुचेरी को इसके बारे में बात करते तो आंसिक राज्जी का दर्जा दे दिया गया जो पंडुचेरी है इसे दोस्तों आंसिक राज्जी का दर्जा दे कर सकता है इतनी बाद लिए एक साथ और आगे बड़ेंगे अब दोस्तों यहां पर हमें बात करते हैं सबसे पहले डिली की भात करते हैं तो डिली दोस्तों-डिली की अगर बात करते हैं national real azah iri rapि जानें तो भषगोरत की राजदानी यहां पर बात करते हैं यह यमुना नदी के किनारे इस नगर का गरब साली इतिहास है यह भारत का अति प्रचीन नगर है इसका इतिहास सिंदू घाटी सिंद्गाटी से जुड़ा हुआ है महाभारतकाल में इसका नाम क्या था इंद प्रस्त था इतनी बात के लिए रहे इस प्रदेश की सीमाएं सीमाओं की अगर हम बात करते हैं तो उत्तर दच्च्णी उत्तर दच्च्णी और फश्चमी भाग में हरियाना और पूरम में दुफ्तों कितनी है दुफ्तों 3040 से किलोमीटर है इतनी बात किलियर है कि उसको वर किलोमीटर है जनसंक्या की द्रश्टी से अगर बात करते हैं जनसंक्या की द्रश्टी से भारत का दूसरा सबसे वला कि उसको महाकार यहां पर उसको महा नगर होगा यहां पर उसको क्या है महाकार है जनसंक्या इतनी बात के मेरट सांजयावाद नोईडा विलंद घास करते हम स्में सहर शामली वागपत और उसक्रापुड मुझफर नगर फरीदवाद मेवाद रोतक शोनीपत सोनीपत रहवाडी और जववर पानीपत पलव और महंद्रगद विगाडी विवाडी जिदकरनाल और भरतपुर और अलबर यह दुस्तु क्या यंसियार के जिलें इंसियार के है ठीक हो दोस्तों इसी साथ आगे बढ़ेंगे अब हम यहां पर बात करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं दिल्ली में अगर हम बात करते हैं इसका संपूर्ण जानकारी है यहां पर अगर हम बात करते हैं दिल्ली राज दिल्ली राज का अगर गठन की बात करते हैं तो एक नम इतनी बात के लिए जन संक्या की अगर हम बात करते हैं तो जिन संक्या की एगर हम बात करते हैं तो जंसंक्या क्या स问 सबस्थ करें भी शवНе करें तो क्या है रिजा कर था ठी कि जोस्तों क्या जाएगा नील नील गाय ठीक है गोस्तों राजभासा यहां की क्या है दोस्तों राजभासा की अगर बात करते हिंदी और अंग्रेजी दोनों यहां की राजभासा हो जाएंगी आगे बढ़ेंगे अब हम जानेंगे दोस्तों आइंडवान और निकोवार दीप्षमू इसके जानेंगे आन्डवान की इसके वारे में अगर हम बात करें ये बंगाल की खाली के दच्छड में रिफ लगबग 572 छोटे बड़े दीपों से मिलकर बना है कितने उस्तों पांसो बाद्तर छोटे बड़े दीपों से मिलकर बना है इसकी राजधानी दोस्तों क्या है फ्वर्ड व्लेयर है इतनी बात किलियर है आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं अइंडवान और निकोवार दीप्शमू के वारे में इसके गठन के वारे में जानेगे तो गठन क हुआता है एक नमंबर 1956 में इसका गठन हुआता है जिले कितने हैं तीन जिले है उपराज जिपाल यहां के कौन है दोस्तों एड्मिरल एड्मिरल रेट क्या उसको रेटेड देवेंद्र कुमार जोसी यह दोस्तों कौन हो जाएंगे उपराज जिपाल उच्छी नियाल है सब्सक्राइब यानि कि 120 वर्ग मिल इतनी बात के लिए राज्यमासा यांकि क्या हो जाएगी हिंदी अंग्रेजी लिंगान पात यहां का कितना है एक हजार पर आठ सो अठतर दौस्तों क्या है लिगान पात आगे बढ़ेंगे आप बात करेंगे एंडवान निकोंबार के इसके अगर बात करते हैं भासा के शब्द क्यास्तों धंदु मन से भाया है ठीक हो जो हिंदू देवता क्यास्तों हनुमार के नाम पर परिवर्तित रूप परिवर्तित रूप है यानि कि निकोवार निकोवार सब्द भी इसी भासा से लिया गया है जिसका अर्थ होता है यानि कि कन लोगों की भूम्बी यानि कि अगर वाद करते हैं तो जिले कितने हैं तीन वह उस्तों तीन जिले हैं कान कौन से इतके बारे में जान लेंगे उत्तर मद्य अंडवान जिला ठीक है वस्तों और दच्छल अंडवान जिला इतनी बात के लिए अर्णिकोवार जिला यह तीन ही जिले हैं अर्णिकोवार दीप्षभू में आगे बढ़ेंगे आप जानेंगे चंडीगल दोस्तों चंडीगल यह है यह बहुत ही महत्पून ह चंडीगल की बात करते हैं पंजाब और हरियाना की राज़दानी क्या है और चंडीगल यहां पे अगर बात करते हैं पंजाब और हरियाना की भी राज़दानी क्या है चंडीगल चंडीगल की राज़दानी क्या है चंडीगल यह इतनी बात क्लियर इसका अर्थ है चंडी किला यहां आवस्तित दुर्गा के एक रूप चंडिका के मंदिर की कारव पड़ा था किसका उस्तों मंदिर था यानि कि आवस्तित दुर्गा के एक रूप चंडिका के मंदिर की कारव पड़ा है इसे सिटी सिटी अगर इसे बात कतने इसे सिटी व्यूटी जासतों सब्करण के लिए कारभ जीयर कौन हो जाएंगे कार्ब जियर प्रसासक बनवारी बनवारी राल पुरोईत हो जाएंगे और पुल छेत्र, छेत्र की बाद कतने एक से 14 किलो मीटर, एक से 14 किलो मीटर यानि कि 44 वर्व मील, उचाही बाद करेंगे 321 मीटर, 321 मीटर यानि कि एक हजार त्रेपन फ्लिट, इतनी बाद के लिए रो गई, गठन की बाद करते हैं, तो इसका गठन हुआ था 1903 में, 1903 में हुआ था, किसने किया था, सी राजी अंदर प्रशाद द्वारा किया था, नीव दोस्तों कभर के गए थी 1952 में, आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे, चंडी गड़ के विजार में, यहां पर जानेंगे चंडी गड़, यानिकि ब्रिटिस भारत के विभाजन उप परांत, 1947 में, यतनी बात के लिए, और उस्तों पंजाब राज को भारत और पाकिस्तान में दो भागों में बाट दिया गया, पंजाब राज को दो भागों में बाट दिया गया, भारत और पाकिस्तान में, यतनी बात के लिए, यानिकि क्या उस्तों वाट दिया गया, बा पश्चमि बाग को बरतमन पंજाबी रहने दिया इतनी बात करते हैं चंडिगर के बारे में जान लेंगे तो इसतनों यहां 서울 कोश्चन मणेगे तो एक नमबर 16 छेत्र कितना हो जाएगा एक से 14 वर किलोमेटर जिला दोस्तों क्या है एक यहाँ पर बात करते हैं पशू यानिके राज्य पशू क्या है भारती धूसर नेवला और बात करते हैं राज्य पच्छी क्या जाएगा भारती धूसर धनेश धनेश हो जाएगा रा क्या है प्लास का कि अगे बढ़ेंगे ऐस्त मात करते हैं धाधर और डाधर और यहां पर उस्तों दाधर कर लें दाधर और नागरहवैली एवं दम द्वन दीप उसतों हाई यागर बात करते हैं तो यह हैं कि अधिक लिए अधिक लिए- अधिकारिक है तो तो कोकडी उज़राती और हिंदी यह दादर और नागर हवेली दमन की भासा है और यहां की राजधाने क्या है धमन हो जाएगे इतनी वात किलिए आगे बढेंगे यहां के अगर बात करता है प्रिसिद्ध प्रिसिद्ध चीज़े जो है यानि कि चमणे की चपल बंस की चटाई टोकरियां दीब टटों के कच्छुए यानि कि उच्छी न्याले यहां के क्या हमाई मुंबाई लोकसवा सीट एक है और साच्रता दर कितनी है बाबन आगे बाणनेगे बात करेंगे लच्छ दीब के बारे में तो बात करेंगे तो भारत के दच्चर फश्चमी तधो ची क सीफ दो से 400 किलोएंटर दूर में recl कि अगले को क्या कि रॉस्त हो लग लक का दीप मिनिकाय अमिनि अमिनी वह मिनिदीप का नाम से जाना जाता था यह दीप शमू भारत का एक केंदर सासित प्रदेश होने के साथ साथ, केंदर सासित प्रदेश होने के साथ साथ एक जिला भी है, यह दीप शमू भारत का सबसे छोटा केंदर सासित प्रदेश है, अगर भूच दिया जाए भारत का सबसे छोटा केंदर सासित प्रदेश, वै कवरती लक्ष दीप की राजदानी के अधिकार के अंतरगत आता रहाँ अगे बड़ेंगे अब बात करते हैं लक्ष दीप की इस्थापना इक नंबबर 46 राजदानी कवराती हो जाएगी प्रशासक दिनेश्वर सर्मा हो जाएगे और बात करते हैं कुल शेतपल 32.62 किलोमेटर हो जाएगा इतनी बात के लिए भासा दोस्तों यहां की क्या जी मल्यालम और अंग्रेजी जिले एक है यानिकि सबसे बड़ा सहर क्या हो जाएगा दोस्तों अनंद रोत अनंद रोत हो जाएगा इतनी बात के लिए आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं लक्षदीप यहां की साच्छर्ता साच्छर्ता क्या है एक क्यानवे फॉइंट आठ फॉइंच प्रसेंट हो जाएगी तो उसनों अगवती दीप पर एक हवाईड़ा मौजूद है य राजी पशु तितली भीत हो जाएगे लोकनति क्लीयर अब गढ़ेंगे एकम्प कश्विर के इनगे तो जंबो कश्मिर की अगर बात करते हैं तो जंबो कश्मीर भारत द्वारा केन सासित। प्रदेश के रूम में प्रसासित मैंने कि प्रसासित एक छेत्र है यह दच्छडए ऐसी आई उत्तर पच्छिम भाग में इस्तित है जोस्तों इसकी इस्तिती बूझ लेता है कहाँ पर हैं और कश्मीर के बड़े कश्मीर के बड़े छेत्र का हिस्सा है जो 1947 से भारत पाक और चीन के बीच बिवाद का बिशह रहा है नेंट्रल रेखा क्रमशा जंबू और कश्मीर को पश्चिम और उत्तर में पाक अधिकरित कश्मीर और क्या आपर बात करते हैं गिल गिलगित गिलगित यानकी बलिस्तान के पाकिस्तान प्रकासी छेत्रों से अलग करती है यह भारती राज्जुन हिमांचल प्रदेश पंजाब पंजाब के उत्तर में मौर भारत द्वारा प्रसासित केंद्र केंद्र सासित प्रदेश लग्दा के पश्चिम में इस्तित है यह क्या है लग्दा के पश्चिम में इसके थे इतनी बात किलियर है आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं इसकी बात करते हैं केंट सासित प्रदेश ये बना कव ये 31 अक्टूबर 2019 को बना है इसकी राजधानी दस्तों क्या है दो है पहली का है सिरी नगर ये उस्तों माई और अक्टूबर ये सिरी नगर रहती है और संसदी छेत्र क्या है राजी सवा लोग सवा उच्छ न्याले जंबू और कश्मीर लद्दाग इतनी बात के लिए आगे बढ़ेंगे यहां पर अगर हम बात करते हैं इसके कुल छेत्र पल तो कितना हो जाएगा यहां का राज्य पच्छी घोसित नहीं है यहां का राज्य पच्छी जो है बैगोसित नहीं है राज्य वहांसा क्या हो जाएगी बहुत ही दोगरी हिंदी अंग्रेजी और उर्थू आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं लद्दाग के बारे में लद्दाग के भारत का एक हैंद्र सासित प्रदेश है जो उत्तर में कारा कोरम परवत और दच्छन में हिमाले परवत के बीच में इस्तित है इसकी इस्तिती के आजाएगी उत्तर में जो है कारा कोरम परवत और दच्छन में हिमाले हिमाले परवत के बीच में दोनों के बीच में कारा कोरम और हिमाले के बीच में इसकी ये इस्ति मानता है ठीक है जो वर्तमान में क्रम्फ हफ पाक और चीन के अभेट अबसतों करते हैं जो अगर बात करते हैं ञिए जो ये ही चीन के इतना है यह दोस्तों कितना videos परसेंट है इतनी बात के लिए अब बात कतने लद्दाग के बारे में यहां पर केंदर सासिच प्रदेश यह बना कब 31 अक्टूबर 2019 को बना है राजधान इसके क्या जेगी लेह कुल जीले कितने हैं है कि यहां है डो लेह और कारगिय अपरा जपाल यांके कान है वीडी मिश्रा हो जाएंगे नांग गया सांसद उचनले इसका कहा है जंबू कशमीर लद्दा कुछनले हो जाएगा बात करते हैं अधिकारी मासा क्या हिंदी हो जाएंगी लट्दाक सिंदुनधी लट्दाक है भारत का सबसे बड़ा केंद सासित प्रदेश कंसा है लग्दाक है और सबसे कम आवादी वाला भी लग्दाक है ये दोनों कुश्चन बहुत ही वाट है तो इनको अच्छी तरह से याद रखना है आगे बढ़ेंगे अब बात करते हैं आठमा मार राज्जी है पांटू चेर खेटर की अगर हम बात करते हैं पुल खेटर 497 वर किलो मेटर पांटू चेरी का प्रचीन नाम क्या है पांडू चेरी था जिसे 2006 के सितंबर माहा में बदलकर पांटू चेरी कर दिया गया दोस्तों अगर बूच दिया जा इसका नाम कब बजला गया 2006 में बदला गया इस सि कितने हैं जंसंख्याव गोस्तों यहांपर कितनी है जंसंख्या की अगर हम बात करते हैं यहां पर वारा 44.464 लिंगा अनपात कितना है लिंगा अनपात की अगर बात करते हैं 1031 बात करते हैं 86.5 परसेंट हो जाएगे या कि साच्छतादर आगे बनेंगे अब बात करते हैं राजी पच्छी यंक्त क्या जाएगा एसीबर क्या हो जाएगा अर राज पैर क्या ह्याएगा want to sonati ओंवने शायर आंगे शुक्न होजाए 9-1 राज्य के वारे में स्वी डिटिले में अभर अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों में ज़्याद था से करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले इसी एक साथ मिलते हैं कल की क्लास में सभी दोस्तों के मेरे तुछ से जहन जैवारत